गुजराद ये नाम लेते ही आँखों के आगे गर्वे का घूबर आ जाता है और मुह में ढोगले का स्वाद खानपाल और नृतिकला की बात तो फिर कभी और करेंगे आज बात करेंगे गुजराद के उस आड़ की जो चितरित के आ जाता है हाला कि जैसे मैंने पहले भी कहा कला कहीं सीमाओं में नहीं बंधी हुई होती वो तो अपनी सीमाओं लांग करके अपने रंगों को सिसक को एक साथ में बांधे दे और हमारी एकता का प्रतीक होती है अब कला की बात करें तो यहां की कलमकारी, वागली, पिठोरा यह भी अपनी एक अनोखी चाप करती है और यहां की बांधनी और पटोला के मुह बांध में तो अब बंधी जाएंगे खैर आज हम बात करेंगे एक अलग कला की जो यहीं है, यहीं से पनभी है, यहीं और पडोस के देशों से जन्मी है नाम है उसका रोगन कला रोगन कला वहीं तेलों के मिक्षर से बनाई जाती है और कपड़े पिकी जाती है हलाकि अब यह कुछ ही परिवारों के बीच में पनाह पाइल हुए है लेकिन इस कला की खासियत उसे दूर दराज देशों तक मशूर करती है काड़े तेल के पेस्ट में कुछ बाइंडिंग एजेंट और रंग मिला करके इसकी लई जैसी बनाई जाती है और इसका काम हाथों से ही कपड़े पे किया जाता है कहा जाता है कि यह दुलार के लिवासों पर खूब खिलती थी यह लगभख चार सो साल पहले परश्या से कच्छा आई थी हमेशा की तरह मैं फिर कहूंगी कि कला सीमाओं में नहीं बंधी हुई होती तभी तो दूद सी कच्छी की रेध पर रंगों से खिली रोगन कला हो उभर कराती है और आज की राटीज में बसे तरह ही अगली शेंवार फिर मेरे साथ मुलाकात होगी तब तक के लिए रंगों और खुश्पूँ के गुजरात में अगर आप जाएं तो जरूर से रोगन कला कर देखिए तब तक गुड़ बाई